हेलो दोस्तों, आज का दिन झारखंड के लिए सबसे सबसे बड़ा स्पेशल दिन बोला, बोले तो ये भी कम पड़ेगा, क्योंकि आपको पता है कि आज झारखंड के तीन बेटियों ने, झारखंड की तीन बेटियां देश की पहला, तो सबसे पहले मैं ये बताऊंगा, देश की स्टार तीरंदाज झारखंड की शान दीपिका कुमारी ने विश्व कप में इतिहास रच दिया है। पेरिस में चल रहे विश्व कप, तीरंदाजी विश्व कप में इस दुनिया के नंबर एक तीरंदाज बन गई है अपनी दीपिका कुमारी। ये आपको पता है कि फर्स्ट टाइम इनका जो पहला रैंक था 2012 में। ये आपको बताने में मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी हो रही है क्योंकि ये एक ही दिन में तीन गोल्ड दिलाई है। एक दिन में, एक ही दिन में तीन गोल्ड। पहला जो है रिकर्व टीम के साथ, जो रिकर्व टीम के साथ इसमें जो तीन प्लेयर और हैं उनके बारे में भी हम बताएंगे डिटेल से, लेकिन पहला और दूसरा मिक्स्ड इवेंट्स अपने पति के साथ, जो दूसरा में गोल्ड जीती है दीपिका कुमारी, वो अपने पति के साथ, और तीसरा व्यक्तिगत इवेंट में वो अपने खुद से। तो अब मैं सबसे पहले बताऊंगा कि जो महिला टीम के साथ फाइनल में मैक्सिको को पाँच एक से हराया, इसमें तीन खिलाड़ी शामिल थी, उसमें से दीपिका कुमारी, कोमलिका वर्मा और आपका तीसरा जो है अंकिता भगत। अंकिता भगत और कोमलिका बारी के बारे में इसके, इसको भी डिटेल से बताऊंगा। पहले ये और उसके ये साथ में जो पति के साथ है, पति के साथ atnu das और उनकी पत्नी दीपिका कुमारी मिश्रित मिश्रित टीम स्पर्धा के फाइनल में नीदरलैंड के जेफ वान डेनवर्ग और ग्रेबिएला सोलेसर को पहले तो सबसे पहले दो जीरो दो से पीछे थी, लेकिन इसका मुकाबला तुरंत ही उसके जवाब में देते हुए पाँच तीन से जीत हासिल की है ये। और उसके बाद आपने आपको ये बता दिए कि पहला जो महिला टीम के साथ जो पहला गोल जीती वो मैक्सिको को हराकर पाँच एक पाँच एक से हराया। उसके बाद दूसरा पत, पति के साथ नीदरलैंड को हराया। उसके बाद तीसरा मैं अपने खुद व्यक्तिगत इवेंट के बारे में बात करूं तो व्यक्तिगत इवेंट में रूस की महिला, रूस की जो महिला है एलिना ओसिजेवा को छः जीरो से हराया। और आगे मैं बात करूं कोमलिका बारी की, थोड़ा सा इसके इसके बारे में थोड़ा डिटेल जानते हैं। ये सबसे पहले 2019 में स्पेन में आयोजित विश्व युवा तीरंदाजी में चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता था। ये कोमलिका बारी जो है जमशेदपुर की रहने वाली है। जी हाँ दोस्तों, इसको नोटिस करिए एग्जाम पॉइंट व्यू से, ये कोमलिका बारी जो है जमशेदपुर की रहने वाली है। और आप दीपिका कुमारी, दीपिका कुमारी भले ही जमशेदपुर के टाटा आर्चरी एकेडमी से वो ट्रेनिंग ली, ली है, लेकिन ये है रांची की रहने वाली। दीपिका कुमारी ये रांची से बिलोंग करती है और कोमलिका बारी जमशेदपुर से। ये आपको बता दूं कि टाटा आर्चरी आर्चरी एकेडमी में उन्हें द्रोणाचार्य पूर्णिमा महतो, पूर्णिमा महतो को आप जानती होंगे, तो ये द्रोणाचार्य पुरस्कार से इन्हें सम्मानित किया गया है। ये और धर्मेंद्र तिवारी जैसे दिग्गज प्रशिक्षकों से प्रशिक्षित हुई है कोमलिका बारी। और मैं बात करूं अब अंकिता भगत की, तो अंकिता भगत ये वेस्ट बंगाल से बिलोंग करते हैं।
ये वेस्ट बंगाल से बिलोंग करती है। इनका जो जन्म जन्म हुआ है वेस्ट बंगाल में ही इसका जन्मभूमि है। और ये सबसे पहले जो शुरुआती ट्रेनिंग हुआ है ये कलकत्ता आर्चरी क्लब से ली है। उसके बाद ये क्या हुआ कि 2014 में जमशेदपुर आ गई। 2014 में जमशेदपुर आ गई और वे टाटा आर्चरी एकेडमी से वो अपना ट्रेनिंग जारी रखी। इसके बाद 2017, ये पॉइंट आप याद रखिएगा, 2017 में वर्ल्ड कप का जो यूथ चैंपियनशिप हुआ था अर्जेंटीना में, उसमें ये गोल्ड जीती थी। तो आपको ये तीनों कोमलिका बारी, अंकिता भगत और दीपिका कुमारी के बारे में ये थोड़ी सी जानकारी, ये जितना हम तारीफ करें ये उतना ही कम पड़ेगा, क्योंकि आज झारखंड के लिए और झारखंड के साथ पूरे देश के लिए गौरवान्वित करने वाली बात है। मैं दीपिका के बारे में बहुत आ, इसके बारे में डिटेल से इसका एक अलग से वीडियो आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा, लेकिन अभी थोड़ी ही बातों बातों में अगर इनका थोड़ा सा देख ले तो क्या है कि अब तक का ओवरऑल आज का तो ये दिन तो खुशहाल रहा है, गौरवान्वित करने वाला दिन रहा ही है, ये इसमें थोड़ा भी हम तारीफ कम करें तो भी कम ही पड़ेगा। अभी आपको ये ओवरऑल हैट्रिक जीत लगा हैट्रिक लगा चुकी है ये, तो आपको पता होगा 2012 में सबसे पहला रैंक था और अभी फिर से ये पहला रैंक हासिल कर चुकी है। दुनिया की पहला, विश्व, पूरे दुनिया की बात करें ये पहला पहला रैंक हासिल है, ठीक है। और इनका ओवरऑल बात करें तो अब तक का दीपिका कुमारी का 9 गोल्ड, 12 रजत और 7 कांस्य पदक जीत चुकी है। जी हाँ दोस्तों, इसके बारे में हम एक अलग वीडियो प्रोवाइड करेंगे ही, और इसका अलग से वीडियो बनाना ये भी ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि दीपिका के बारे में बात करें तो दीपिका कुमारी ये टोक्यो ओलंपिक में तीरंदाजी में पार्टिसिपेट कर रही है और ये आपको जानकर बहुत ही हर्ष होगा कि भारत की ओर से एकमात्र महिला तीरंदाज है और ये उनका तीसरा ओलंपिक होगा। और अब तो ये उम्मीद जताया जा रहा है हमारे राज्य और पूरे देश पूरे देश का ये उम्मीद हम लोग सब लगा रहे हैं कि अब टोक्यो ओलंपिक जो होने वाला है, टोक्यो ओलंपिक, इसमें इनका अभी तक गोल्ड नहीं आया है, तो हम लोग पर वाले से दुआ भी करेंगे और सब सब का सब पूरे राज्य और पूरे देश इस पे हम लोग कयास लगाए हुए हैं कि इस बार गोल्ड पक्का है, गोल्ड हम लोग को आना चाहिए। चलिए धन्यवाद दोस्तों, और फिर मिलेंगे कुछ ऐसा ही एक अलग वीडियो के साथ, एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।